सिहोर जिले के रहटी थान अंतरगत 65 साल की वर्ष की वरध महिला के साथ पडूसी ने दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया जानकारी के मताबिक वरध महिला के घर कूलर सुधारनी के लिए आई युवक ने महिला को अकेला पाकर मौका देख दुशकर्म की घटना को अंजान दिया महिला ने रहटी थाने आकर रिपोर्ट दर्च कराई तो वहीं रहटी पुलिस ने ततपरता दिखाती हुए आरोपी अशोक कुमार 40 साल को ततकाल हिरास्त में लेकर धारा 376-506 आईपीसी के तहत मामला दर्च किया गटना कल किये 20 तारीकी ताना चेत्र के अंतरकत एक महिला भुजुर गये जो की 65 साल किये जिसके घर में एक वेक्ति आया उसने बताया कि उसके घर का कुलर तो तिन दिन से खराब था तो सायट उसके पड़ो से एक योग काया जिसने उसके घर का बुलट ही किया बाद उसके थोड़ी दिर बाद हो चाय बनाने के लिए गई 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 तो उसने उसके साथ जुमा जटकी कर उसके साथ गलग काम किया महिला ने काफी मना करने पर भी उसने कहा कि अगर शककेदार को भी बदाया था तो आज रेपोट करने आई था बिजंड क्या आरोपी की गरफ्तारी हो चीकी है आरोपी की गरफ्तारी हो चीकी है और आरोपी की नाम आशोक है क्या-क्या धहरा लगाई ính git 161 506 शफीकुरेशी कि रेपोर्ट